हेलो दोस्तों, आज मैं आप सभी के बीच में एक महत्वपूर्ण वीडियो लाया हूँ। यह वीडियो Agriculture से संबंधित है, तो मैं यह चाहूँगा कि आप यह वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखें। अगर वीडियो आपको पसंद आए तो कृपया वीडियो को लाइक कीजिए। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग अफ़गानिस्तान के एक पुरानी पद्धति के बारे में देखेंगे। तो आज हमारे पास जो टॉपिक है उसका नाम है छः महीने तक नहीं सड़ेगा कोई फल, सैकड़ों साल पुराने मिट्टी के बर्तन की टेक्निक का देखिए कमाल। तो यह जो पद्धति है यह अफ़गानिस्तान की है। तो आइए चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो टॉपिक है छः महीने तक नहीं सड़ेगा कोई फल, सैकड़ों साल पुराने मिट्टी की बर्तन की टेक्निक को देखिए का देखिए कमाल। अफ़गानिस्तान की सैकड़ों साल पुरानी कगीना पद्धति एक ऐसी तकनीक है जो महीनों तक अंगूर को सुरक्षित रख सकती है। ये बात जो है आईएफएस सुशांत नंदा ने अपने ट्विटर के द्वारा जो है लोगों को बताया है और वहाँ पर इन्होंने एक पोस्ट भी शेयर किया है। और इसके लिए जो होता है फ्रिज नहीं बल्कि मिट्टी के यह अनोखे बर्तन होते हैं जिनसे हम लोग क्या होता है इन फलों का संरक्षण कर सकते हैं। तो आइए पहले उस वीडियो को हम लोग देख लेते हैं।
کلام بگی استر استر بگی واخله.
तो दोस्तों, आपने जो वीडियो देखा है उसमें आप लोगों ने देखा कि किस प्रकार से अंगूर को सुरक्षित रखा गया है। अब इसमें आगे देखते हैं इसमें क्या दिया गया है कि इक्कीसवीं सदी में इंसान चाहे जितनी तरक्की कर लिए हो, लेकिन आज भी जो था पुरानी तकनीक और तरीकों को मात देने में सक्षम नहीं हो पाया है। आज हर घर में जो था खाने के सामान सुरक्षित रखने के लिए, उसे लंबे वक्त तक चलाने के लिए जहां फ्रिज का इस्तेमाल अनिवार्य बन गया है, वहीं सैकड़ों साल पहले फल सब्जियों को महीनों तक जो था सुरक्षित रखने के लिए इस्तेमाल होता था मिट्टी का बर्तन।
अब इसी में पॉइंट वाइज करके दिया हुआ है, तो इसमें दिया हुआ है कगीना तकनीक से जो होता है फसलों को सुरक्षित रखने का तरीका। तो वीडियो में दिखाया गया है कि मिट्टी का बर्तन नुमा पात्र अफ़गानिस्तान की सैकड़ों साल पुरानी विरासत का नमूना है और इसी तरीके से जो होता है फसल फलों को जो होता है सुरक्षित रखा जाता था। और जिसका वीडियो जो होता है सुशांत नंदा जो एक आईएफएस अफसर थे उन्होंने शेयर किया था और जिसमें चारों तरफ से मिट्टी से जो होता है पूरी तरीके से बंद पात्र को जब तोड़ा गया तो उसमें अंगूर से जो होता है ताज़े दाने मिले। तो लगभग जो होता है महीनों पहले जो होता है इसे पैक किया गया था और मिट्टी के इस पात्र में जो होता है फसल के समय से लगभग जो होता है पाँच महीने पहले और फारसी नव वर्ष जो वसंत विष्णु पर माना जाता है उसके लिए रखा जाता है। अब इसी में अगला पॉइंट दिया हुआ मिट्टी में संरक्षण का सॉलिड तरीका। तो अफ़गानिस्तान में जो था खाद्य संरक्षण की इस पद्धति को विकसित किया गया था, जो मिट्टी के भूसे के कंटेनरों का उपयोग कर अंगूर को लंबे वक्त तक जो था संरक्षित रखने करने के लिए जो होता है किया जाता है। और इस पद्धति को जो था सदियों पहले अफ़गानिस्तान के ग्रामीण उत्तर में कगीना के रूप में इसे जाना जाता है। और टेक्निक को ईजाद करने के पीछे जिस धारणा ने काम किया वो थी जो था दूर दराज के समुदायों के लोगों जो आयातित उपज का जो था खर्च नहीं उठा सकते थे, वे सर्दियों के महीने में ताज़े फलों का आनंद लेने में जो था सक्षम हो पाते थे। कुछ विशेषज्ञ बताते हैं कि मिट्टी से बनाए जाने वाला पात्र जो था जिप बैग की तरह काम करता है और जिसमें बाहर की हवा, पानी और फलों के संपर्क में नहीं आता है, जिससे महीनों तक जो था फल इसके अंदर सुरक्षित बना रहता है। तो दोस्तों, अगर हम इसे एक संक्षेप में समझना चाहें तो यह एक ऐसी पद्धति है जिसके द्वारा आप फलों को जो होता है छः माह तक सुरक्षित रख सकते हैं। इसमें उदाहरण के तौर पर अंगूर के फल को लिया गया है और यह एक पात्र जो होता है मिट्टी और भूसे से मिश्रित करके बनाया जाता है, उसमें रखा जाता है और इस पात्र को ऐसा बनाया जाता है कि उसके अंदर ना हवा पास कर सके, ना किसी फल के संपर्क में आए, ना किसी चीज़ के संपर्क में आए, जिससे यह सुरक्षित रहता है। और इससे यह एक और फ़ायदा है कि काफ़ी दूर अगर हमको कोई फल ले जाना हो तो हम आसानी से ले जा सकते हैं और जहाँ पर फल की प्राप्ति एक सीज़न के बाद नहीं होती वहाँ पर हम इसका प्रयोग कर सकते हैं।
और ये जो होता है काफ़ी सस्ता होता है। अगर हम फल संरक्षण के लिए फ्रिज लेते हैं तो महंगा पड़ जाता है, जबकि यह सस्ता होता है। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो कृपया वीडियो को लाइक कीजिए। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं हम आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।